Hello friends, welcome to knitting tutor. आज हम बनाने जा रहे हैं एक monkey cap. ये देखिए, बेबी के लिए बनाएंगे हम, ये छोटे बेबी के लिए बनानी है। और ये मैंने ऊन ली है रैबिट एक्सेल, एकदम नॉर्मल वूल है ये, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं है, बहुत ज़्यादा मोटी नहीं है। अगर आप बेबी वूल में भी बनाएंगे तो भी वो इतनी ही मोटी रहेगी, तो आप इसको बेबी वूल में भी बना सकते हैं। और इसके लिए मैंने ली है सिलाई दस नंबर की। दस नंबर की सिलाई से हम इसको बनाएंगे। बहुत सिंपल ये कैप बन के तैयार होगी। जिनको उल्टा सीधा बुनना आता है, सिर्फ कोई डिज़ाइन बनाना नहीं आता, वो भी इस कैप को बहुत आसानी से बना पाएंगे, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा कोई घटाना या बढ़ाना नहीं है। बिल्कुल सादा सादा हमें इसको बुनना है। तो देखिए, इसमें मैंने पचास फंदे डाल के रखे हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस। पचास फंदे हैं हमारे ये। अब हम इनको बुनना शुरू करेंगे।
Knitting tutor channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर क्लिक करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
इसको हम बुनना शुरू करेंगे उल्टा उल्टा। ये पूरी सिलाई हम ऐसे ही बना लेंगे। अगर आप सीधा सीधा बुनने में कंफर्टेबल हैं तो आप इसको सीधा सीधा में भी बुन सकते हैं, और अगर आप उल्टा उल्टा बुनने में कंफर्टेबल हैं तो आप इसको उल्टा उल्टा बुने। मैंने इसको पूरा उल्टा बुना है, हमें दोनों साइड से इसको उल्टा बुनना है। पहले हम ये सिलाई कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए, ये सिलाई हमने ऐसे कंप्लीट कर ली। ये हमारी पहली सिलाई है। अब हम दूसरी सिलाई पर आ गए। इसको भी हमें उल्टा बुनना है। देखिए, इसको भी हम ऐसे ही कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए, हमने दूसरी सिलाई भी उल्टी उल्टी बुन ली है। एक चीज़ मैं यहाँ और बता दूं, जब हमने ये फंदे डाले तो हमने सिंगल धागे से डाले। जब हम स्वेटर बनाते हैं तो हम डबल धागे से बनाते हैं, लेकिन ये चीज़ हमारी सिलाई में आ जाएगी फंदों वाली, तो इसको हमने सिंगल धागे से डाला है और बहुत ढीला ढीला डाला है। ये देखिए, एकदम यहाँ से बिल्कुल भी टाइट नहीं किया है हमने। तो ये हो गई हमारी दो सिलाई। अब हम बुनेंगे तीसरी सिलाई। तीसरी भी हमें ऐसे ही सारी सिलाइयाँ, हमें जितना भी बड़ा इसको बनाना है इसी तरह से दोनों साइड से उल्टा उल्टा बुनते हुए हम इसकी बुनाई कंप्लीट करेंगे।
देखिए इस तरीके से। अब हम देखेंगे कि हमें इसकी गोलाई कितनी बनानी है। तो इसको हमें कम से कम पाँच से साढ़े पाँच इंच के करीब बनाना है। यह आप बच्चे के साइज़ के ऊपर होता है कि उसका सर कितना बड़ा होता है। एक बार मैं नाप लेना बता देती हूँ कि नाप हम कैसे लेंगे। ये देखिए इसकी गोलाई का हमें नाप लेना है इसमें, यहाँ से ये आ गया हमारा चौदह इंच। चौदह इंच हमारी इसकी गोलाई है। तो इसे कम से कम उसका आधा होगा हमारा सात इंच। आप चौदह का आधा करेंगे तो ये सात इंच हमें इसको बनाना है। लेकिन ये बुनाई है और ये उल्टा उल्टा जब हम बनाते हैं तो ये काफ़ी खींचता है, तो हमें इसे खींच के नापना है। और अगर आप खींच के नहीं नापना चाहते तो आप पाँच या साढ़े पाँच इंच इसको बनाएंगे बिना खींचे हुए, और खींच के बनाएंगे तो आपको सात इंच तक बनाना होगा। तब तक हम इसको बुन लेते हैं, उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि आगे क्या करना है। ये देखिए दोनों साइड से उल्टा उल्टा बुनते हुए हमने इसको इतना बना लिया है। अब हम इसकी अगर लाइंस गिने, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस तीस। तीस लाइन में ये हमने ये बनाई है। लेकिन मैं इसको एक बार नाप के बता देती हूँ, क्योंकि आपको कोई ऊन मोटी होती है, कोई पतली होती है, तो आपकी ये लाइंस कम या ज़्यादा हो सकती हैं। लेकिन अगर हम इसको नापेंगे, अब देखिए बिना बिना खींचे अगर हमने इसको नापा तो ये हमारा साढ़े पाँच इंच आ रहा है, देख सकते हैं आप। और अगर हम इसको खींच के नापते हैं तो हमें ये सात इंच चाहिए। देखिए यहाँ हम सात इंच रखा, अब हम देखेंगे कि ये खींच के इतना ये कंप्लीट हो जाएगा। बहुत ज़्यादा भी नहीं खींचा है मैंने, बहुत ज़्यादा खींचूंगी तभी और बड़ा हो जाएगा। इतना हमें नहीं खींचना है, थोड़ा सा खींचते हुए हम इसको नापेंगे तो ये सात इंच आ गया। और अगर हमने इसको बिना खींचे नापा तो ये है हमारा साढ़े पाँच इंच। इतना हमें इसको बनाना है क्योंकि हमारी जो गोलाई है कैप की वो चौदह इंच है। ये खींचने के बाद पूरी आ जाए। अब हम इसके आगे बुनेंगे। अब हमें पार्ट बुनना है कि हमारा गले से नीचे कौन सा, एक हिस्सा हमारा गले से नीचे जाएगा और एक हमारा ऊपर की तरफ आएगा, तभी हम इसमें बीच में एक गैप देंगे। तो इसको आप थर्टी ट्वेंटी भी कर सकते हैं या ट्वेंटी एट ट्वेंटी टू, इस तरह से भी आप इसको नाप सकते हैं।
दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस। बीस हमारे ये हैं और तीस हमारे ये इधर रह गए। ये हमारा नीचे का पार्ट आएगा जो हमारा गले को ढकेगा और ये हमारा ऊपर का कैप का पार्ट आएगा। तो अब हमें क्या करना है, हमें इतने ही फंदे ये बुनने हैं। उनको अभी हम उनको हम अलग बुनेंगे और इनको हम अलग बुनेंगे, दोनों ही हमें अलग अलग बुनने हैं। तो आप चाहें तो पहले इसको बुन के तैयार कर लें और फिर इसको बुन लें अलग से, और चाहें तो इसके साथ में ही दूसरा धागा लगा के आप इसको यहाँ से बुनना शुरू कर दें। ये वाला हमने अभी हमने ये फंदे छोड़ दिए। पहले मैं ये थोड़ा सा ये बुन के दिखाती हूँ कि ये हमें किस तरह से बुनना है। ये वाली सिलाई इस तरह से कंप्लीट कर लेंगे। छः महीने तक के बच्चे को ये आराम से आ जाएगा। अगर बच्चे का सर छोटा है किसी का तो ये साल भर को भी आ सकता है। वैसे ये मैं बना रही हूँ तीन महीने से छः महीने तक के बच्चे के लिए। ये देखिए, ये हमने बुन लिया। अब हम अगली सिलाई पर आ गए। बुनना हमें अभी भी इसको उल्टा उल्टा ही है। इस सिलाई को हम कंप्लीट करेंगे। ये यहाँ से और यहीं से हम इसको वापस कर लेंगे। अब हमें सिर्फ यही पार्ट बुनना है, इसको हम अभी नहीं बुन रहे हैं। ये देखिए, इस तरीके से हमें इसको बुनते जाना है और उतनी ही लाइन हमें इसमें बनानी है जितनी हमने यहाँ से यहाँ तक बनाई है। इस तरह से हम इसको नाप लेंगे, चाहे आप ऐसे नाप के बना लें। इसको हमें यहाँ तक ऐसे मिलाना है। ये इस तरह से मोड़ के रखेंगे और यहाँ से यहाँ तक हम इसको मिला लेंगे। इतन, इतना हमें इसको अभी और बनाना है, यानी कि लाइन गिन के भी बना सकते हैं आप और इसको वैसे भी बना सकते हैं आप नाप के भी। अभी मैं ये वाले में धागा लगा के बता देती हूँ कि इसको कैसे बनाना है हमें। इसमें चाहें तो आप इसी सिलाई से बुन लें, यहाँ से भी बुन सकते हैं, और आपको कोई कन्फ्यूजन ना हो तो आप अलग सिलाई भी लगा सकते हैं इसमें।
यहाँ से आप दूसरी सिलाई लगाएंगे, बस करना कुछ नहीं है, दूसरा फंदा दूसरी सिलाई इसमें ये दूसरा धागा लगा के और इसको आप बुन लेंगे। उल्टा उल्टा ही हमें इसको बुनना है। अगर आप इसको कुछ मोटी वूल में बना रहे हैं तो आप इससे कम फंदे लेंगे, क्योंकि ये थोड़ी बारीक ऊन है। जैसे कि बेबी वूल होती है तो थोड़ी पतली होती है, ये भी वैसी ही है। ये एक सिलाई हो गई हमारी। अब हम दूसरी सिलाई पर आ जाएंगे। इसी तरह से हमें दोनों साइड से इसको बुनना है बराबर बराबर। तीस लाइन हमने नीचे बनाई, तीस लाइन ही हमें इनकी दोनों साइड की बनानी है, लेकिन बस अलग अलग बुनना है। ये देखिए ये हमने बुन ली। अब हम अगली सिलाई पर आएंगे। यहाँ से बिना बुना फंदा लेते हुए इसको फिर उल्टा बुनेंगे। इसी तरह से हमें ये पूरा कंप्लीट करना है। ये देखिए इस तरह से ये बुनता जाएगा। यहाँ की भी हमें तीस लाइन कंप्लीट करनी है और यहाँ की भी। ये वाली लाइन देख रहे हैं आप, ये वाली लाइन तो हमारी नीचे है, चाहे तो आप इसमें कोई मार्कर लगा दें। और यहाँ से इसको भी तीस लाइन तक बुनना है और यहाँ से इसको भी तीस लाइन तक बुनना है। अभी हमारी ये दूसरी लाइन शुरू हो रही है। तीस लाइन कंप्लीट होने तक तीस में आप एक दो सिलाई कम भी कर सकते हैं, लेकिन इसमें एक्स्ट्रा नहीं होनी चाहिए सिलाई। जितनी यहाँ से यहाँ तक की, इससे एक दो सिलाई आप कम रख सकते हैं, लेकिन आपको ज़्यादा नहीं रखनी है। ये देखिए इस तरह से बुनते हुए हमने ये दोनों साइड बना ली हैं। देखिएगा यहाँ से हम नाप लेंगे इसको। देखिए अभी दो सिलाई हमारी इसमें कम है। यहाँ से जितनी हमने ये तीस लाइन बनाई है तो यहाँ मैंने ये अभी तक अट्ठाईस लाइन बनाई है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस है अभी हमारी ये लाइन। ये देखिए ये दोनों साइड हमने अलग अलग बुनते हुए इसको कंप्लीट कर लिया है। इसको हम इस तरीके से भी नाप सकते हैं और चाहे तो आप इसको गिन के भी बना सकते हैं। अभी गिनने में हम देखेंगे कि इसमें दो सिलाई अभी कम है, दो तीन सिलाई। यहाँ से हम ये ये वाली लाइन हमारी जो पहले से बुनी हुई है वो ये है। तीस लाइन हमने नीचे बनाई थी। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस। अट्ठाईस लाइन हमारी ये बन गई है। अब यहाँ से हम इसको बुनेंगे। अब हमें कम से कम दो तीन सिलाई इसकी पूरे में बनानी है, यानी कि हम अलग अलग धागे से नहीं बनाएंगे। ये जो हमने अभी ये ये वाली अलग धागे से बना रहे हैं, हम ये वाले फंदे अलग धागे से बना रहे हैं, लेकिन अब हम इनको बंद करेंगे फंदों को, तो उससे पहले हम दो तीन सिलाई या चार सिलाई सारी एक जगह फंदे एक ही धागे से बुनते हुए बनाएंगे। देखिए ये एक ये वाला और ये वाला भी हम यहाँ से मिला देंगे। हल्का सा खींचेंगे ये वाला फंदा जो हमने आगे से लिया। एक सिलाई हो गई हमारी। अभी मैं इसमें दो सिलाई और इसी तरह से बना लूँगी और उसके बाद हम ये सारे फंदे बंद कर देंगे। ये हमारी एक सिलाई हो गई। अब यहाँ से फिर बुनेंगे।
यहाँ से ये सारे फंदे इसी तरह से बुनेंगे। देखिए, बाद में हम यहाँ सुई से इसको थोड़ा टाँका मार देंगे ताकि ये टाइट रहे, इसलिए हम यहाँ ये थोड़ा धागा छोड़ के मैंने इसको काट दिया है। ये सिलाई पूरी करके एक और सिलाई कर लेंगे। ये देखिए, इसकी हमने यहाँ तीन सिलाई बना ली हैं। अब हम इसको बंद कर देंगे। सारे फंदे हमें ऐसे ही बंद कर देने हैं। ये दो फंदे का एक फंदा करते हुए हम ये वाला फंदा इस सिलाई में लेंगे, दो फंदे का एक फंदा करेंगे, फिर इस सिलाई में लेंगे। टाइट बिल्कुल भी नहीं करेंगे हम इसको और ना ही ज़्यादा लूज़ रखेंगे। बराबर सिलाई के फंदा लेते हुए हल्का सा लूज़ की तरफ ही रखेंगे हम, टाइट बिल्कुल भी नहीं करना है इसको, क्योंकि हमें इसको यहाँ मिला के सिलना है। और ये फंदे हमने डाले थे तो बिल्कुल ढीले ढीले डाले थे, इसलिए हमें इसको बंद भी ढीला ढीला ही करना है। इस तरह से हम ये सारे फंदे बंद कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह से हमने इसके सारे फंदे बंद कर लिए हैं। ये इस सिलाई के लिए मैंने थोड़ा सा धागा छोड़ के इसको कटिंग कर दिया है। अब हमें करनी है इसकी सिलाई। सिलाई करेंगे हम इसकी इस तरफ से, यहाँ से हमें सिलना है इसको। और एक साइड जो हमारा ये छोटी वाली साइड है ये हमें खुला रखना है यहाँ से, और यहाँ से लेके यहाँ तक हमें इसको पूरा सिलना है। इस तरह से सिलते हुए हम पूरा इसको एल शेप में सिलना है। हमें बड़ी वाली साइड सिलनी है, छोटी वाली साइड से हमें खुला रखना है। इस तरीके से यहाँ से हम खुला रखेंगे, ये हम सिल लेंगे। ये देखिए, यहाँ से लेके यहाँ तक हमने ये इसकी सिलाई कंप्लीट कर दी। अब हम ये वाले जो धागे हैं इनसे यहाँ एक एक टाँका लगाएंगे। ये देखिए, क्योंकि ये पहनाते टाइम इस तरह से ये ज़्यादा खुल जाएगा, इसलिए यहाँ पर हमें एक दो टाँके लगाने बहुत ज़रूरी हैं।
इस तरह से अब ये कितना भी खोल लें हम, ये खुलेगा नहीं। इसी तरह से हम एक आध टाँका इधर भी लगा देंगे। ये देखिए ये बन के इस तरह से तैयार हो गया। ये इसे सीधा कर देंगे। यहाँ पर चाहें तो आप कोई एम्ब्रॉयडरी कर सकते हैं या कोई स्टिकर लगा सकते हैं, यहाँ आप, आप पॉम पॉम लगा सकते हैं, ये आपके ऊपर है। देखिए यहाँ पर हम एक यहाँ कलर धागे से एक डिज़ाइन सा बना देंगे। यहाँ पर अगर आपके पास कोई स्टिकर वगैरह है तो आप वो भी लगा सकते हैं, या बिना किसी एम्ब्रॉयडरी के इसको इसी तरह से यूज़ कर सकते हैं। देखिए हम इसको यहाँ ऐसे रख के देख लेंगे।
अभी हमें यहाँ से ये कम दिखाई दे रहा है तो हम एक टाँका इधर भी लगा देंगे इस तरह से। इस तरह से इसको दोनों साइड में बना लेंगे हम। ये देखिए दोनों साइड में एक बराबर आ जाना चाहिए। ये देखिए इस तरह से हमने ये एक यहाँ जैसे आँख जैसा ये कुछ बना लिया डिज़ाइन। इसी तरह से हम यहाँ पर भी बनाएंगे। छोटे बच्चों के लिए हम इसको बना रहे हैं तो इसलिए हम ये डिज़ाइन बना रहे हैं कि छोटे बच्चों के लिए अच्छा लगेगा ये डिज़ाइन बना हुआ। अगर आप बड़ों के लिए बना रहे हैं तो आप ये डिज़ाइन को अवॉइड भी कर सकते हैं, आप ऐसे ही बिल्कुल सादा बना सकते हैं इसको। ये देखिए इस तरह से हम सुई से दो तीन टाँके लगा देंगे। ये देखिए ये इस तरह से बन के तैयार हो गया है। इसको आप छोटे बड़े कैसे भी बना सकते हैं और ये बहुत ही आपने देखा कितने इजी तरीके से बन के तैयार हो गया। इसे बिगनर्स भी जिनको सिर्फ सीधा उल्टा बुनना आता है वो भी इसको आराम से बना सकते हैं। इस तरह की लुक आएगी इसकी बन के। ये चाहें तो आप इसको इस तरह से भी यूज़ कर सकते हैं, चाहें तो आप इसको इस तरह यूज़ कर सकते हैं। पूरी नेक इसमें कवर रहेगी। आप देखिए ये यहाँ से भी पूरी नेक इसमें कवर रहेगी।
उम्मीद है आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। Thank you.